इस शरीर की तात्विक संरचना ऐसी है कि इस शरीर का बहत्तर प्रतिशत हिस्सा पानी है, बारह प्रतिशत पृथ्वी है, छह प्रतिशत वायु है, चार प्रतिशत अग्नि है, बाकी आकाश है।
For one to live well here, water plays the most important role.
जीवन को अच्छी तरह से जीने में पानी की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है, क्योंकि इस शरीर का बहत्तर प्रतिशत हिस्सा पानी है और पृथ्वी का बहत्तर प्रतिशत हिस्सा भी पानी है। तो कुंभ या कुछ अक्षांशों या लैटिट्यूड्स पर नदियों के संगम का उपयोग करने के इस विज्ञान की खोज हुई। जीवन और हमारे आसपास की विभिन्न शक्तियाँ किस तरह कार्य करती हैं और हम कैसे उनका उपयोग कर सकते हैं, इसके गहन अध्ययन से ये खोज हुई। ये बहुत महत्वपूर्ण और खास दिन है।
It is very significant.
इसे मौन अमावस्या कहा जाता है। लोग समझते हैं कि ये बहुत लाभदायक समय है। आमतौर पे वे उस दिन से लेकर महाशिवरात्रि तक मौन रहते हैं और वे ऐसे स्थानों को चुनते हैं जहाँ जलाशय मिलते हैं, नदियाँ मिलती हैं और एक भंवर बनाती हैं ताकि सबसे ज्यादा असर हो। इसलिए वे नदियों के संगम में उस दिन डुबकी लगाना चाहते हैं। और जिस चीज की शुरुआत कुछ योगियों से हुई, उसे अब एक दिन में चार से पाँच करोड़ लोग करते हैं। यह धरती की सबसे विशाल घटना है। अगर आप वहाँ जाकर देखें तो आप भारत को देखेंगे, एक अलग आयाम का भारत। लोग अपनी बचत का एक-एक पैसा लगाकर कहां-कहां से बस दो दिनों के लिए वहाँ जाते हैं, क्योंकि किसी ने उनको बताया है कि अगर उस दिन आप डुबकी लगाएँगे तो आपको मुक्ति मिल जाएगी। आज भी इस देश में 80 करोड़ लोग सक्रिय रूप से जाने अनजाने में मुक्ति की इच्छा रखते हैं। ये एक अविश्वसनीय बात है। धरती पर कहीं भी ऐसी कोई घटना नहीं हो रही है कि इंसान अपने अस्तित्व के वर्तमान स्तर से आगे जाने की गहरी सचेतन इच्छा रखते हों।
When it comes to the inner mechanics of the human being, nowhere else in the world can people offer profound solutions as India can offer, because this is something that we've invested our time, life and energies for almost eight, ten thousand years.
जब बात इंसान के भीतरी सिस्टम की आती है तो दुनिया में और कहीं भी लोग ऐसे गहन समाधान नहीं दे सकते जैसे भारत दे सकता है, क्योंकि ये ऐसी चीज है जिसमें हमने लगभग आठ से दस हजार वर्षों से अपने समय, जीवन और ऊर्जा का निवेश किया है और ये ज्ञान पाया है।
And we have gleaned this knowledge, not something that we believe, not something that we made up as philosophies, something that we observed and noted down and made tools of how to access this.
ये ऐसी चीज नहीं है जिसमें हम विश्वास करते हैं। हमने ये फिलॉसफी नहीं बनाई। ये ऐसी चीज है जिस पर हमने करीब से गौर किया, उसको समझा और इस तक पहुँच बनाने के साधन तैयार किए। ये मेरी कामना और मेरा आशीर्वाद है कि ये कुंभ मेला दुनिया को इस संभावना के प्रति जागृत करने की दिशा में एक बड़ा कदम बन जाए।
It's my wish and my blessing that this Kumbh Mela should become a huge step in that direction to awaken the world to this possibility.